हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल दा वर्ल्ड तो आज हम आपके लिए हैं वीडियो में कि आप अपना इस्टेटस जिसको चाहें बस वही देख सकता है तो सबसे पहले हम जाएंगे वाट्सेप में वाट्से में जाएंगे एकाउंट में जाने के बाद प्राइवेसी में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर लास्ट सीन कौन देख सकता है माई कॉंटेक्ट नोवडी इवरियन तो आप जो चाहें वह सेलेक्ट कर सकते हैं ठीक है इसके बाद प्रोफाइल फोटो माई रखा है इसके बाद तीसरा आता है माई स्टेटस तो इस्टेटस में जाने के बाद आप यहां पे माई कॉंटेक्ट कर सकते हैं माई कॉंटेक्ट एक्सेक्ट कर सकते हैं ओनली शेयर विद कर सकते हैं तो जो माई कॉंटेक्ट करेंगे तो अक्यवल आपके मोबाइल में जो नंबर फीड है उनी को दिखाई देगा तो हम यहां पर करेंगे only share with यहां से आप hidden कर सकते हैं status को कि इन इन पर्सन को status नहीं दिखना है तो यहां पर हम करेंगे only share इसमें हम जितने पर्सनों को सेलेक्ट कर देंगे वस उन्हीं को हमारा स्टेट्स दिखाई देगा तो आप देख सकते हैं यहां पर मेरा एक नमबर है उसको सेलेक्ट करते हैं माइचियो तो मैंने इसको सेलेक्ट करके और नीचे ड़न कर दिया है यह सारे नमबर रहे इसमें से आप सारे सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको ठीक है पिछे आते हैं पिछे और बैक तो देखिए तीन नुमर सेलेक्ट हो गये हैं तो आप हम बैक आते हैं बैक आने के बाद हम स्टेटस लगाते हैं ठीक है एक स्टेटस यहाँ से सेलेक्ट कर लिया कोई सा भी लग लगा सकते हैं तो 2020 new year का status लगा देते हैं status लगाने के बाद यहांसे इसको crop करते हैं इतना 다음 ौके करते हैं यहांसे आप कुछ भी लिख सकते है 一फटेटस में निखे कुछ भी जो आपका मन हो good night good morning और इफना लग गया है देख सकते अब हम जाएंगे दूसरे WhatsApp में तो WhatsApp V में पहुंच गए अब यहां से हम status पर जाएंगे और यहां से देखेंगे जो नमबर है वो मैंने my life नाम से शेव कर रखा है अपना ही नमबर तो देखिए status देख रहा है इस तरह से यह status के बल मुझे ही देखेगा तो हम फिर अपने पहले बाले में आएंगे यह देखिए यहां से पहले बाले में my status तो मैंने देखा यह my geo जो मेरा my geo का नमर था उस पर देखा गया तो वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर आप अगर नए है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जब तक के लिए जय हिन जय भारत